महिला को शादी का झांसा देकर कई बार किया दुष्कर्म, अब आरोपी साढ़े सात लाख रुपए लेकर दूसरी महिला संग फरार। पीड़ित महिला ने एस पी ऑफिस में दर्ज कराई शिकायत, आरोपी के खिलाफ कार्यवाही और रुपए वापस दिलाने की लगाई गुहार। shivpuri जिले के कोतवाली थाना क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले फतेहपुर की रहने वाली एक महिला ने एक युवक पर शादी का झांसा देकर कई बार दुष्कर्म किए जाने और उसके साढ़े सात लाख रुपए लेकर उसकी दूसरी महिला संग फरार हो जाने का आरोप लगाया है। महिला ने इसकी शिकायत बुधवार को एस पी ऑफिस में दर्ज करते हुए पुलिस से आरोपी के खिलाफ कार्यवाही किए जाने और उसकी रुपए और जेवरात वापस दिलाए जाने की गुहार लगाई है। महिला ने बताया कि भूरा पुत्र नकटू धाकड़ निवासी ग्राम जामखो ने शादी का झांसा देकर उसके साथ चार साल तक दुष्कर्म किया। उस दौरान उसने अपना एक प्लॉट बीस लाख रुपए में बेचा, जिसमें से तीन बार में भूरा धाकड़ ने साढ़े सात लाख रुपए ले लिए और मेरे सोने चांदी के जेवर लेकर भूरा दूसरी महिला संग भाग गया। पीड़िता ने एस पी ऑफिस में आवेदन देकर पुलिस से आरोपी के खिलाफ कार्यवाही किए जाने और साढ़े सात लाख रुपए और जेवरात वापस दिलाए जाने की गुहार लगाई है।
हमें चार साल से संपर्क चल रहे थे। अब वो मुझसे आठ लाख रुपए दो लाख की मेरी रकम लेके भाग गया। अब इसका ये पता नहीं है कहाँ पे है कहाँ नहीं है। दूसरी से मतलब दूसरी उसमें बहन बना के मेरा जेवर भी ले गया। अब पता चला कि उसने शादी कर ली, पत्नी बना ली
किसको?
वो वंदना को। वंदना पता नहीं कोई भी हो, झिरी की है वंदना, झिरी की।
आप जानती हैं उसे?
हाँ झिरी को मैं नहीं जानती, भूरा जानता है उसको,
तो
भूरा कौन है जी?
भूरा धाकड़, जामको का, जामको का।
कौन है जी?
आप आप कैसे जानती थी उसको बुरा को?
हाँ वो तो आठ साल थे हमें मतलब चल रहा था संपर्क चल रहे थे हमें एक दूसरे से।
अच्छा, मतलब आपके रिलेशन में लगते थे क्या?
हाँ हाँ रिलेशन में उसने वादा किया था कि तेरे को रखूंगा जी करूंगा, मेरे आठ लाख रुपए लेके भाग गए, दो लाख की मेरी रकम। हाँ अभी कंप्लेंट डालने वाली हूँ मैं।
तो थाने में रिपोर्ट लगाई आपने? कब की बात है ये?
अभी करीबन चार महीना हो गए।
तो आपने उनसे शादी की थी क्या?
शादी तो नहीं, शादी का वादा किया था उसने, नहीं की, उसने धोखा दिया है मुझे।
अच्छा, और शादी नहीं की आपसे? क्या चाहती हो फिर आप?
उसको मत, मतलब उसको सजा मिलना चाहिए कड़ी से कड़ी।